Hello friends, study with smartness में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम मध्य प्रदेश का गठन पढ़ेंगे, जिसमें मध्य प्रदेश में हम देखेंगे कि आज़ादी के समय मध्य प्रदेश कैसा था, मध्य प्रदेश का गठन कैसे हुआ, इसके पहले क्या हुआ और उसके बाद मध्य प्रदेश में जब गठन हुआ मध्य प्रदेश का तब उसमें कितने ज़िले थे और उसके बाद ज़िले कैसे बने, कहाँ बने और किस किस जगह पे किस ज़िले से अलग होकर नए ज़िले बनाए गए और कितने ज़िले छत्तीसगढ़ में चले गए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे आज़ादी के समय मध्य प्रदेश की प्रशासनिक इकाई। सबसे पहले ये पूरा भारत का दिखाया जा रहा है कि भारत की प्रशासनिक इकाई पहले कैसी थी। वहाँ पर दो चीज़ें थीं, एक ब्रिटिश प्रांत, दूसरा देसी रियासतें। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है ब्रिटिश प्रांत एंड देसी रियासतें। ब्रिटिश प्रांत के अंतर्गत ब्रिटिश सरकार के शासन के अधीन जो भी राज्य, जो भी क्षेत्र आते थे वे ब्रिटिश सरकार के अंतर्गत आते थे। इसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है देसी रियासतें। देसी रियासतें अर्थात राजा के शासन के अधीन की बागडोर जो है ब्रिटिश शासन के हाथों में थी। मतलब एक तरीके से कहने के लिए तो राजा शासन कर रहे थे, मतलब राजा के हाथ में थी, लेकिन उसकी पूरी देख रेख ब्रिटिश शासन के हाथों में थी। लेकिन कहती वो कहलाती देसी रियासतें ही थी कि उनके लिए, जनता के लिए राजा शासन कर रहा होता था, लेकिन एक्चुअल में जो कंट्रोल था वह ब्रिटिश के हाथों में ही था। तो चलिए आगे देखेंगे फिर। इसके बाद यहाँ पर है भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस। यहाँ पे दो अधिराज्य थे, दो अधिराज्य थे, एक भारत दूसरा पाक। भारत में भारत में पाँच सौ बावन देसी रियासतें थीं। भारत में पाँच सौ बावन देसी रियासतें थीं। पाँच सौ उनचास, पाँच सौ उनचास रियासतें जो हैं भारत में शामिल हुई। जब ये कहा गया कि या तो आप भारत में आ जाइए या पाकिस्तान में चले जाइए, तब भारत की रियासतें जो थीं पाँच सौ उनचास वह हमारे भारत में शामिल हो गईं। तीन ऐसी रियासतें थीं जो स्वतंत्र रहना चाहती थीं और स्वतंत्र थीं उस समय तक। कौन-कौन सी? जूनागढ़, हैदराबाद, कश्मीर। ये स्वतंत्र थीं उस समय। जूनागढ़ को जनमत संग्रह के आधार पर भारत में मिला लिया गया, हैदराबाद को पुलिस कार्रवाई के आधार पर भारत में शामिल कर लिया गया और कश्मीर को एक विलय पत्र पर हस्ताक्षर करके वहाँ के राजा द्वारा एक विलय पत्र पर हस्ताक्षर किया गया कि वो जगह जो कश्मीर है वह भारत में शामिल हो जाएगी। इस तरीके से ये तीन जो स्वतंत्र रह गए थे, बाकी तो पाँच सौ बावन में पाँच सौ उनचास भारत में शामिल हो गई, लेकिन तीन जो रह गए थे उन्हें इस आधार पर भारत में शामिल किया गया।
अब हम देखेंगे मध्य प्रदेश को सेंट्रल प्रोविंस और बरार नाम से जाना जाता था। सबसे पहले इसमें हम देखेंगे स्टेट ए। स्टेट ए इसके अंतर्गत आता था सीपी मतलब सेंट्रल प्रोविंस, बरार, छत्तीसगढ़ और महाकौशल। स्टेट ए की राजधानी नागपुर थी, नागपुर। यहाँ के मुख्यमंत्री पंडित रविशंकर शुक्ल थे। स्टेट ए के मुख्यमंत्री पंडित रविशंकर शुक्ल थे। इसके बाद आते हैं हम स्टेट बी में। स्टेट बी में इसमें पश्चिम की 26 रियासतें थीं। इसके अंतर्गत 26 रियासतों को शामिल किया गया था और इसका नाम था मध्य भारत। मध्य भारत। यहाँ के मुख्यमंत्री लीलाधर जोशी थे, लीलाधर जोशी। इसकी राजधानी इंदौर शीतकालीन हुआ करती थी और ग्वालियर ग्रीष्मकालीन। दो राजधानियाँ थीं इंदौर और ग्वालियर, जिसमें कि इंदौर शीतकालीन और ग्वालियर ग्रीष्मकालीन थी। इसके बाद हम देखेंगे स्टेट सी। इसके अंतर्गत बघेलखंड, बुंदेलखंड मतलब विंध्य क्षेत्र आता था, विंध्य क्षेत्र। इसकी राजधानी रीवा थी, रीवा थी इसकी राजधानी और उसके मुख्यमंत्री पंडित शंभूनाथ शुक्ला थे, पंडित शंभूनाथ शुक्ला। इसके बाद हम आते हैं भोपाल राज्य में। भोपाल राज्य, इसके बारे में थोड़ा सा देख लेंगे हम। स्वतंत्रता के पश्चात वर्ष उन्नीस सौ उनचास तक भोपाल एक स्वतंत्र राज्य रहा है। ये किसी में भी शामिल नहीं था, किसी स्टेट में मध्य प्रदेश के शामिल नहीं था। ये एक स्वतंत्र राज्य था। कब तक? उन्नीस सौ उनचास तक, जिसके शासक नवाब हमीदुल्ला खान थे। एक जून उन्नीस सौ उनचास को भोपाल को भाग गा में सम्मिलित कर लिया गया। कब? एक जून उन्नीस सौ उनचास को भोपाल को भाग गा में शामिल कर लिया गया। इसे प्रशासनिक दृष्टि से भोपाल और सीहोर जिले में विभाजित किया गया। प्रशासनिक दृष्टि से भोपाल सीहोर जिले में विभाजित किया गया, जिसके अंतर्गत चौदह तहसीलें सम्मिलित थीं। वर्ष उन्नीस सौ बावन में डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा को भोपाल का मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया। किसे? डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा को भोपाल का मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया उन्नीस सौ बावन में। इसके बाद हम इसी को स्टेट ए बी सी को हम मैप से देख लेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम देखेंगे स्टेट ए, कि यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है ये स्टेट ए। सबसे पहले यहाँ पे लिखा है स्टेट ए, जिसकी राजधानी क्या रही है? नागपुर रही है। और यहाँ पे कौन कौन सा? सेंट्रल प्रोविंस, छत्तीसगढ़, और बरार आते थे। ठीक है, इसके बाद आते हैं अपना स्टेट बी में। ये लिखा है स्टेट बी। इसकी राजधानी, दो राजधानियाँ रही हैं, इंदौर जो कि शीतकालीन राजधानी थी और ग्वालियर जो कि ग्रीष्मकालीन राजधानी थी। ठीक है, जिसे मध्य भारत के नाम से जाना जाता था। इसके बाद हम आएंगे स्टेट सी में, विंध्य प्रदेश। इसकी राजधानी रीवा थी, रीवा। ये लिखा है आपका स्टेट सी। फिर भोपाल लिखा है यहाँ पे अलग से, भोपाल छोटी सी वो बनी हुई है, मतलब उस समय तक उन्नीस सौ उनचास तक ये एक स्वतंत्र रियासत थी भोपाल। ठीक है, चलिए अब हम देखेंगे कि उन्नीस सौ छप्पन से लेके दो हज़ार तक की स्थिति या दो हज़ार बीस तक की स्थिति हम पूरे इसमें ज़िले कवर कर लेंगे। सबसे पहले इसमें गठन बताया गया है। गठन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ। मध्य प्रदेश का गठन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ। इसमें क्या-क्या परिवर्तन हुए ये देखेंगे। बुलढाणा, अकोला, अमरावती, यवतमाल, वर्धा, नागपुर, भंडारा, चांदा को तत्कालीन मुंबई राज्य में मिला दिया गया था। ठीक है, किस किस को? बुलढाणा, अकोला, अमरावती, यवतमाल, वर्धा, नागपुर, भंडारा, चांदा तत्कालीन मुंबई में मिला लिया गया था। इसके बाद हम देखेंगे मंदसौर जिले की भानपुर तहसील के सुनेल ठप्पा को छोड़कर, मंदसौर जिले की भानपुर तहसील में सुनेल ठप्पा को छोड़कर शेष भाग एमपी में मिला लिया गया था, मतलब मध्य प्रदेश में मिला दिया गया था। राजस्थान के कोटा जिले की सिरोंज तहसील, राजस्थान के कोटा जिले की सिरोंज तहसील को मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में मिला दिया गया था और बाकी पूरा संपूर्ण विंध्य का पूरा भाग तथा भोपाल को मध्य प्रदेश में मिला दिया गया था। बाकी सारी चीज़ को भोपाल में मिला दिया गया था, मध्य प्रदेश में मिला दिया गया था। इसके बाद हम देखेंगे एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को कितने ज़िले थे। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को थे आपके तिरालीस ज़िले। जिस समय मध्य प्रदेश बना तब तिरालीस ज़िले थे। इसके बाद हम देखेंगे इसका आंतरिक पुनर्गठन। आंतरिक पुनर्गठन देखेंगे। आंतरिक पुनर्गठन में सबसे पहले हम देखेंगे कि 26 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को दो जिले बने। मध्य प्रदेश में दो नए जिले बने 26 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को, जिसमें भोपाल बना सीहोर से अलग होकर और राजनांदगांव बना दुर्ग से अलग होकर। ठीक है, चूँकि भोपाल मध्य प्रदेश में अभी भी है लेकिन राजनांदगांव अब छत्तीसगढ़ में जा चुका है। ठीक है, इसके बाद हमारा 25 मई उन्नीस सौ अंठानवे को बी आर दुबे की अनुशंसा पर 10 जिले बनाए गए। 10 जिले कौन-कौन से? बड़वानी बना खरगोन से अलग होकर, श्योपुर बना मुरैना से अलग होकर, कटनी बना जबलपुर से अलग होकर और डिंडोरी बना मंडला से अलग होकर। ठीक है, इसको आप चाहें तो एक छोटी सी ट्रिक बना सकते हैं वंशी डिंकी करके, वंशी डिंकी।
ये थोड़ी छोटी छोटी सी ट्रिक्स जो आपको याद रह सकती हैं या आपको ऐसा लगता है कि हाँ हमको ये याद रहेगा बी आर दुबे की अनुशंसा पर बना था, पर ये याद नहीं आ रहा है कि क्या बना था करके, तो आप क्या कर सकते हो, इसको याद कर सकते हो। मतलब ऐसे पूरी हर चीज़ ट्रिक से याद नहीं करनी है, लेकिन छोटी छोटी जो आपके दिमाग में रहे वैसी ट्रिक्स आप यूज़ कर सकते हैं कि आपको क्विक याद आ सके, ठीक है। और यहाँ पे हमने सिर्फ अभी चार ज़िले बताए हैं, क्योंकि जो बचे हुए छः ज़िले थे, छः ज़िले छत्तीसगढ़ में जोड़ दिए गए थे, उनको हमने यहाँ पे नहीं लिया है, ठीक है। चार ज़िले जो हमारे मध्य प्रदेश में आए उनको बस हमने ले लिया है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा छः जुलाई उन्नीस सौ अंठानवे को सिंहदेव कमेटी की अनुशंसा पर छः जिले बने। छः जुलाई उन्नीस सौ अंठानवे को सिंहदेव कमेटी की अनुशंसा पर छः जिले बने। कौन कौन से? उमरिया शहडोल से अलग होकर, हरदा होशंगाबाद से अलग होकर, नीमच मंदसौर से अलग होकर, ठीक है। और बचे जो तीन जिले थे वो छत्तीसगढ़ में जोड़ दिए गए हैं, इसलिए उनको यहाँ यूज़ नहीं किया है हमने, नहीं देखा इसमें। अब मध्य प्रदेश में टोटल हो गए थे उन्नीस सौ अंठानवे में इकसठ जिले। ये छत्तीसगढ़ को जोड़ के बता रहे हैं कि टोटल इकसठ जिले उस समय हो गए थे मध्य प्रदेश में। वर्ष दो हज़ार, वर्ष 2000 में 45 वर्षों के पश्चात मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ को अलग-अलग कर दिया गया, जिससे कि मध्य प्रदेश का 30.7% हिस्सा जो है अलग हो गया और वो छत्तीसगढ़ में चला गया। मध्य प्रदेश से 16 जिले उस समय अलग हो गए थे, तो उस समय मध्य प्रदेश में 45 हो गई थी जिलों की संख्या, 45 हो गई थी जिलों की संख्या। इसके बाद हम देखेंगे वर्ष 2003 में तीन जिले बनाए गए, तीन जिले बनाए गए। कौन कौन से? अशोकनगर बना गुना से अलग होकर, बुरहानपुर बना खंडवा से अलग होकर, अनूपपुर बना शहडोल से अलग होकर, ठीक है। तब मध्य प्रदेश में 48 जिले हुए, मध्य प्रदेश में तब 48 जिले हो गए। इसके बाद हम देखेंगे पांचवा, वर्ष 2008 में दो जिले बने। 2008 में कौन कौन से दो जिले बने? अलीराजपुर बना आपका झाबुआ से अलग होकर, सिंगरौली बना सीधी से अलग होकर, ठीक है। अभी फिलहाल अलीराजपुर का नाम बदल दिया गया है और चंद्रशेखर आज़ाद नगर कर दिया गया है इसका नाम। चंद्रशेखर आज़ाद इनका नाम इसलिए रखा गया है क्योंकि ये चंद्रशेखर आज़ाद की जन्मस्थली थी, ठीक है। 16 अगस्त सन 2013 को एक जिला बना आगर मालवा, शाजापुर से अलग होकर बना ये।
वर्ष 2018 में 1 अक्टूबर 2018 को निवाड़ी जिला बना, निवाड़ी, जो कि टीकमगढ़ से अलग होकर बना। तब मध्य प्रदेश में बावन जिले हुए, कुल बावन जिले। अब 2020 में नए जिले जो बने हैं वो है मैहर सतना से अलग होकर बना, चचौड़ा गुना से अलग होकर बना, नागदा उज्जैन से अलग होकर बना। तो यहाँ पर हमने मध्य प्रदेश के कुल कुल ज़िले पूरे पढ़ चुके हैं, टोटल ज़िले कंप्लीट हो गए हैं हमारे यहाँ पे। कौन सा किससे अलग होकर बना है और किस सन में बना है। वर्तमान में मध्य प्रदेश में पचपन ज़िले हैं, पचपन ज़िले, ठीक है, पचपन ज़िले का हो चुका है। इसे भी हम डिटेल में पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में, हर ज़िले के बारे में हर चीज़ की इंपॉर्टेंस पढ़ेंगे। तो आपका ये यहीं पे समाप्त होता है। इसके बाद हम पहले आयोग पढ़ेंगे, फिर इस ज़िले के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। आप इसको अच्छे से पढ़ लें क्योंकि ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि किस सन में कौन सा ज़िला बना, किससे अलग होकर बना, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो please like share and subscribe जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।